तो यहाँ पे बनाया हमने Bread Pizza. तो आज इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। ये बनाना बहुत ही आसान है। Bread Pizza बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है और साथ ही एक प्याज लिया है, इसे भी बारीक चॉप किया है। एक शिमला मिर्च, इसे भी मैंने बारीक जो है पीसेस कट किए हैं। इनके Bread Pizza बना रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पे टमाटर को पहले हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। कटा हुआ प्याज और कटी हुई शिमला मिर्च। आपने अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। नमक आधा चम्मच मैंने यहाँ पे यूज़ किया है और आधा चम्मच काली मिर्च डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। मैं चार Bread Pizza बना रही हूँ तो चार स्लाइसेस में ब्रेड के ले लूँगी। इस तरह से इसे रख देंगे। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे पिज़्ज़ा सॉस ब्रेड के स्लाइसेस के ऊपर। तो यहाँ पे पिज़्ज़ा सॉस लगाने के बाद इसके ऊपर हम वेजिस डाल देंगे। जो वेजिस हमने पहले नमक और काली मिर्च डालकर तैयार की थी वो वेजिस इसके ऊपर डाल देते हैं। इस तरह से वेजिस डालेंगे तो ये बहुत ही जल्दी पक जाएंगे, क्योंकि Bread Pizza बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता, ये बहुत ही झटपट बन जाता है। इसलिए सब्जियों को बारीक मैंने चॉप किया है। तो जब भी Bread Pizza बनाएं तो कोशिश करें कि सब्जियों को बारीक ही चॉप करें ताकि ये जल्दी से कुक हो जाए। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे मोज़रेला चीज़। इस तरह से ग्राइंड करते हुए चारों स्लाइसेस पर अच्छी तरह से जो है चीज़ हम फैलाते हुए इस तरह से ग्राइंड करेंगे। तो इस तरह से चीज़ को मैं ग्राइंड करके पूरे स्लाइसेस पर फैला दूंगी। अब ये मैंने चीज़ जो है पूरे स्लाइसेस पर फैला दिया। अब इसके ऊपर हम डालने वाले हैं चिल्ली फ्लेक्स। बिल्कुल मार्केट के जैसा बनाएंगे पिज़्ज़ा। तो चिल्ली फ्लेक्स डालने के बाद अब यहाँ पे गैस पे पैन लिया है, उसमें डाल देंगे दो चम्मच ऑयल। आप यहाँ पे बटर का भी यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पे ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। तो ब्रश से जो है ऑयल को हम पूरे पैन में फैला देंगे। इसके ऊपर हम, आपके पास पैन पे डिपेंड करता है आप कितने पिज़्ज़े एक बार में बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो पिज़्ज़ा जो है एक बार बनाऊँगी। तो इस तरह से दो पीसेस को रखने के बाद इसे मैं कवर करके रख दूँगी। ये पिज़्ज़ा बहुत ही जल्दी बन जाता है। गैस का फ्लेम जो है हमें मीडियम ही रखना है और एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे हमें पकाना है। एक से डेढ़ मिनट में ये पिज़्ज़ा जो है कुक हो जाता है। इसे बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम ही रखें, नहीं तो जो ब्रेड है हमारी नीचे से जल जाएगी। अब पूरा डेढ़ मिनट हो चुका है, तो देख सकते हैं पिज़्ज़ा जो है चीज़ भी हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है।
तो ये पिज़्ज़ा जो है Bread Pizza हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे लाइक का बटन प्रेस करें। साथ ही अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो ये Bread Pizza हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। जब भी आपका मन हो बच्चों को ये पिज़्ज़ा झटपट से बनाकर खिलाएं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.